मतुरा के जिलाधिकारी नितिन बंसल ने कहा है कि बाबा साहिब डॉक्टर भीमराव अमबेटगर के आदर्शों पर चल कर देश प्रगती के शिखर पर पहुँचेगा उन्होंने कहा कि बाबा साहिब ने जाती पाती से उपर उठ कर देश की उन्नती के लिए कारे किया तथा समाज के दलित, पिछडे एवं शोशित वर्ग के लोगों को बराबरी का हग दिलवाया श्री बंसल कलेक्टरेट सभागार में डॉक्टर अमबेटगर की 126 वी जयनती के अफसर पर आयोजित संगोष्ठी में अपने विचार वेक्त कर रहे थे जिसका शुभारम उन्होंने बाबा साहिब के चित्र का अनावरं करके किया अधिकारियों और करमचारियों ने चित्र पर माल्यार पणकर डॉक्टर अमबेटगर को श्रधा सुमन अर्पित किये जिलाधिकारी ने कहा कि अम्मेटकर ने समाज के कठोर मकड जाल को तोड़ कर सरल बनाया तथक श्वेत्रवाद जातिवाद आदी कुरीतियों से समाज को मुक्त कराने के लिए जीवन भर संखर्ष किया वे ऐसे महापुरुष थे जुनकी अच्छाईयां लोग अपने जीवन में धारण करते हैं श्री बंसल ने कहा कि बाबा साहेब के आदर्शों को अपना कर छोटे छोटे मतवेधों को बला कर हम सभी विकास की बात करें और समाज के लिए कारे करें आप भी यह मानेंगे कि आप लोगों को भी उनकी बातों ने सोजने पर मड़ूर किया होगा कि हम किस के बारे में बात कर रहे हैं और क्या बात कर रहे हैं प्रद्कर वीम्राव उम्मीतकर की शक्षियत के बारे में वेरेसे पूर सभी वक्ताओं ने अपने अपने विचार भी रखे और उनके जीवन दर्शन के बारे में बताया बहुत कम ऐसे शक्षियते होती हैं जो आपके जीवन को परिवर्दित करने देश में जो समाजेत ताना माना है उसको परिवर्दित करने उसका उध्धान करने में युगदान दे सकती है और इसी लिए मनाया जाते हैं कि इन से हम प्रेवना ले सकें चाहे वो आज का दिन हो चाहे दो अक्तूपर हो चाहे 14 नमंबर हो चाहे हमारे राश्ट्रिये पर हो 26 जनवरी हो 12 अगस्तृ ये इसी लिए मनाया जाते हैं ताकि इन से हम प्रेवना ले सकें कि हमें अपने जी विवंचाहिली किस तरीके की मनानी हैं। क्योंकि परिस्थितियां बदलती हैं, समाज में बदलाव लगाता रहता है। परंटु वही परिस्थितियां, आज से सौ साल पहले, हदार साल पहले इतिहास में, किसी और परिस दिर्श्व में देखी गई हों। जैसे मुझसे पहले लोगों ने बताया, हमारे बद्ताव ने बताया, कि रखर भीवराव मिंतर ने अपने जीवन में जो कुछ देखा, उसको अपने लिए बदलने की कोशिश नहीं की। उसको समाज के लिए बदलने की कोशिश की। क्योंकि अपने लिए बढ़िया फानी से अच्छी पढ़ाई लिखाई करके, जो उनका ग्यान था, जो उनका विदी का ग्यान था, जो उनका समाज शास्ति का ग्यान था, उसके जरीए बहुत अच्छी नौकरी कर सकते हैं, बहुत अच्छा अपना जीवन बना सकते हैं। परन्तु कुछ लोग अपने लिए नहीं, समाज के लिए अपने साथियों के लिए जीते हैं, और उनी के लिए काम करते हैं, ऐसा ही जीवर्ण दुकतर भीब्राव उमेधकर का रहा, इसी लिए उनको याद किया जाता है, इसी लिए, आज आप सब लोग, हम सब लोग कत्रित है ये बात अलग है कि हर महापुरुष्टा अपनी एक विजाद धारा है उसके कुछ बातों पर हो सकता है आपको लगता हो कि आप सहमत हैं कुछ पर नहीं पर उनकी विजाद धारा इस देश के लिए उस समय की जरूरती मूलवूद जरूरती है चाहे उनका वो विदी का ग्यान हो चाहे समाज की उनकी कल्पना हो परिकल्पना हो उनके जो भारत की अगर आप स्वतंतुता के लिए संधराम की तरफ देखेंगे तो दो अगर मुखे धारा देंगी जाए एक गांदी जी द्वारा चलाईगी एक जो एक्स्ट्रीमिस्ट विंग था उसके द्वारा चलाईगी तो जो गांदी जी द्वारा मौडरे धारा चलाईगी उसमें कुछ उक्र चीजों की जरूरत थी वो डॉक्टर भीम्रा प्रशासन अजै कुमार अवस्ती अपर जिलाधीकारी वित्य एवं राजास्व रवींद्र कुमार, अपर जिलाधीकारी قانून व्यवस्था रमेष चंद्र, डिप्टी कलेक्टर, एंपी सिंग, जिलादा अभुकारी अधिकारी चंदर शेखर सिंग, जेश्ट अभियोज सबसे पहले भारत रख बाबा साहिट डॉक्टर भीम राव मेटकर के जंग दियोष के हादिश उप्रामने इनके जीवन परिचर और इनके द्वारा किये गए गारों के बाले में अभी पूर्ब वक्ताओं ने बिस्तर से दानगारी दी वाकई में अच्छूतों अशायों निर्वर भर के लिए बाबा साहब ने जो काम किया वो युश्व में अर्दिती विशाथ है अपनी हाड़ के से पाले देता हूँ बाबा साहब ने इस देश के लिए जो कारकिया वक्ती है वो युश्व प्राचीन भारतिय मनीशी परंपरा के अगरदूत थे बहुत पहले शली आ रही थी यदि आप प्राचीन समय से देखें देश के जो दो महाकरंथ हैं रामाण और महाभारत दोनों ही किसी सवर्ण दोरा नहीं लिखे गए दोनों ही ऐसे वक्तियों दोरा लिखे गए जो हिंदू समाज के थे इनुश्व समाज की बहुती मिश्वी याद्पी सेड़ियों से तक कालियन बार्णी समाज में उन्हें महाथ की उपाज कर आगा गते हैं African你 बहुत कम होगा हम लोग सारे लोग बहुत कुछ उनके विसे में जानते हैं बहुत कुछ दूसरों के दोरा बताएगए ज्यान के आधा़ से जानते हैं और बहुत कुछु हम जानते ही नहीं देर तो धीरे धीरे वेमना, धीरे सपुछ होई, माली सीचे सौगड़ा रिक्वाय पन होई, तो धीरे धीरे समय आया कि आज हम अमगेटकर जी को इस रूप में याद कर रहे हैं, इसके पहले साइज इस्तित नहीं थी, कारते हैं, इतिहाद लिखा जाता है, तो सत्ता पक्ष के द्वारा निखा जाता है, तो अलिक्वाया जाता है, लेकिन इजिहाद में बहुत सी ऐसी बिलुप धाराएं होती हैं, जो समय विसेश पर सत्ता कास पर सपा कर, उभर कर सामने आती हैं, तब हमकुम के विसे में बहुत सारी आंकारिया होती है, समोधा ही अमगेटकर जी के इमेट करके जीवन, सहली, जीवन पर्चे के वारे में अपने विचार देक्त पर चुके हैं, हर दिनों पर उन्होंने प्रकास डाला है, डाक्टर डिया घंवेटकर, चोड़े अपरेल, अठाज सो एक्यान में, इन्होंने मद्देश के इंदोर जिले के मौग में, जन्मल और जोड़ना चाओंगा, जाती मिसे इसका नायग बनाना सर्पता गलत होगा है, हम आज के आदुरिक प्रप्रेच में जी रहे हैं, अंतर आश्टी इस्तर पर भी यू रेल रे, आज के दिन बाबा साथ के जनम दिन को नोनिज देर के रूप में मान का प्रदान गी थे सभा का संचालन संग के सचेव कृष्ण गोपाल अगरवाल ने किया, जनपत महावन की तहसील में भी बाबा साहिप की 126-वी जयनती बड़े ही श्रद्धा भाव के साथ मनाई गई, तहसील सभागार में आयुजित कारेकरम में, SGM, IAS, अनुने जहा और तहसीलदार अजय अमवश्ट सहित, अन्य अधिकारियों, करमचारियों ने डॉक्टर अमबेटकर को श्रद्धानजुली अर्पित की और जीवन वरत पर प्रकाश डालते हुए उनके बताए मार्ग पर चलने का संकल्प लिया डॉक्टर भीम राओ, ग्रामजी अमबेटकर का जहनती तहसील महावन में बनाया गया, जिसमें मेरे साथ तहसिलदार सहाब, नाइप सहाब और तहसील के अन्य काफी करमचारी मौजूद थे मालयारपन के परश्टात हमने तॉक्टर अमबेटकर के कुछ आइडियास पे गौर किया, कुछ जो उनके विचार थे उस पे हमें विवेचना की और हमें यही पता चला कि वे जो विचार उनके आज से 60-70 साल पुराने जो उनके विचार थे, वे आज भी काफी relevant हैं और अगर हम उन विचारों पे ध्यान दें और उन विचारों को अपने अंदर समा सकें तो हम समाज में काफी कुछ बदलाव कर सकते हैं, काफी कुछ सुधार कर सकते हैं और आज का कारिक्टरम बहुत सफलता पूरवक संपन किया गया और यही मैं आशा करता हूँ कि आज के दिन को छुट्टी के तरह ना मना कर कुछ जो डॉक्टरम बेटकर के विचार हैं, उनको हम उन पे गौर करें, उन पे विवेचना करें तो आने वाले पीडियों की जो समस्या हैं वो शाहिद कम हो सकते आज सरप्रतम तो पुरे तसील प्रांगन में की साफ सफाई कराई गई और डॉक्टर भीम राव मिटकर साब के इस 126 में जैनती पर पुरे तसील परिवार के ओर से उन्हें नमन करते हुए सभी स्टाप को उनके बताय हुए मार्गों पर चलने का संकल्प लिया गया और डिजिटल इंडिया की तहत डिजिटल पेमेंट और इपेमेंट को आगे बढ़ाने के लिए भी लोगों को बताया गया कि वो डिजिटल पेमेंट का प्रियोग करें और जिससे की मानिय परदान मंतरी जी की जो सोच और योजना है उसको भी आगे बढ़ाया जा सके और हमारे सभी स्टाप ने पूरी तनमाइता के साथ इस काहर करम में हिशा लिया और उनके बताये गये मार्ग दर्शन में आग कारी कटनी का नोने शंकल पी लिया